नमस्कार दोस्तों, ज्ञान की बात में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताने वाला हूँ डायबिटीज़ का रामबाण इलाज। भले आपका डायबिटीज़ कितना भी पुराना क्यों ना हो, ये उन लोगों के लिए भी कारगर है जिन लोगों को डायबिटीज़ की वजह से अपने शरीर का कोई हिस्सा काटने की नौबत आ चुकी है। ये उन लोगों के लिए भी एक रामबाण उपाय है। चलो मैं आपको बता देता हूँ वो नुस्खा क्या है। दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं एक बात बताना चाहूँगा। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी चैनल के माध्यम से मैं आपके लिए आपके सेहत से संबंधित सारे नए नए वीडियोस लाते रहता हूँ। आपको बस इतना करना है, 25 ग्राम छिला हुआ लहसुन लेना है, 50 ग्राम अदरक लेना है और 50 ग्राम पुदीना की पत्ती और 50 ग्राम अनार का दाना। अब आप सोच रहे होंगे कि अनार का दाना कहाँ से लाए, क्योंकि लहसुन, अदरक और पुदीना की पत्ती नॉर्मल आपको कहीं से भी मिल जाती है। अगर आपको अनार दाना चाहिए तो आप कोई भी आयुर्वेदिक दुकान से भी ले सकते हो। अगर आपको चाहिए तो आप घर पर भी इसे बना सकते हो। आपको करना क्या है, अनार ले आना है। अनार लाकर उसे किसी कॉटन के कपड़े में डालकर अपने हाथों से निचोड़ दीजिए, उसका जूस निकाल दीजिए, जो बचेगा वो अनार का दाना रहेगा। अब आपको इन चारों को मिलाकर चटनी बना देना है। जब इसकी चटनी तैयार हो जाए तो इसकी चटनी को सुबह शाम दोपहर जब भी आप खाना खाओगे उसके साथ एक चम्मच खाना है। बस आपको इतना ही करना है। इस उपाय से आपको बहुत ही फ़ायदा होगा। मेरे इस वीडियो को प्लीज़ आप शेयर करिए ताकि ये वीडियो उन ज़रूरतमंद तक पहुंच सके जिनको इस इलाज की ज़रूरत है। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.